प्रिय मित्रों, आज हम आपको बताएँगे कि 19 साल तक पीपल के पेड़ पेड़ से उल, उल्टे लटक रहे थे शनिदेव। तो इसकी जानकारी देंगे। मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको अगर अच्छा लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। साथ ही घंटी के निशान को दबाला दबाना नहीं भूलिएगा। तो शनि जो है, शनि ग्रह और देवता दोनों रूप में पूजे जाते हैं। शनि जो हैं वो दंडाधिकारी हैं। अच्छे कर्म करने वाले को अच्छे फल तथा बुरे कर्म करने वाले को बुरा फल देते हैं। इसके इसी कारण इन्हें कर्म दंडाधिकारी का पद प्राप्त है। यह पद पद जो है इन्हें भगवान शंकर से प्राप्त है। मूलतः शनि जो है कर्म प्रधान ग्रह है, जिसका पुराणों में साकार दार्शनिक चित्रण किया है। शास्त्रानुसार शनि के अधिदेवता ब्रह्मा और प्रत्यधिदेवता जम है। कृष्ण वर्ण शनि जी का वाहन गिद्ध है तथा यह लोहे की रथ की सवारी करते हैं। शनि ने अपनी दृष्टि से अपने ही पिता सूर्य को कुष्ठ रोग दे दिया था। ये तो बहुत गलत था। आदमी पिता को सेवा करता है कि कुष्ठ रोग दे देगा। कहते हैं कि जिन पर इनकी कुदृष्टि पड़ती है वो राजा से रंक बन जाता है। देवी देवता तक इनके प्रकोपों से डरते हैं। लेकिन दोस्तों, सबको सजा देने वाला शनिदेव को भी एक बार उन्नीस साल तक उल्टे लटकना पड़ा था। आइए जानते हैं इसके बारे में। शास्त्रों के अनुसार सूर्य ने अपने सभी पुत्रों की योग्यता अनुसार उन्हें विभिन्न लोकों का आधिपत्य प्रदान किया, परंतु असंतुष्ट शनि ने उदंडतावश पिता की आज्ञा की अवहेलना करते हुए दूसरे लोगों दूसरे लोगों पर कब्जा करना शुरू कर दिया। पिताजी तो उनको एक जगह का राजा बना दिए, लेकिन इसे शनि संतुष्ट नहीं था। उनको घमंड था कि हमारे पास बहुत बल है, तो चाहते थे कि दूसरा लोग को भी हम जीत के लड़ाई करके उसको अपने कब्जा में ले लें। तो देखे कि लड़का अब उदंड हो रहा है, तो सूर्य भगवान भोले शंकर की प्रार्थना की है। तो सूर्य की प्रार्थना पर भगवान शंकर ने अपने गणों को शनि से युद्ध करने भेजा, परंतु शनिदेव ने उनको परास्त कर दिया। इसके उपरांत भगवान भोलेनाथ को स्वयं युद्ध भूमि में आना पड़ा। भयंकर युद्ध हुआ, भयंकर युद्ध हुआ भगवान शंकर और शनिदेव में। शनिदेव भगवान शंकर पर मारक दृष्टि डाली तो भगवान शंकर ने भी तीसरा नेत्र खोलकर शनि और उनके सभी लोक का दमन कर शनि पर त्रिशूल का प्रहार कर दिया और शनिदेव को पराजित कर दिया।
इसके बाद शनि को सबक देने के लिए महादेव ने उन्हें पीपल के पेड़ से उन्नीस वर्षों तक उल्टा लटका दिया। इन्हीं उन्नीस वर्षों तक शनि शिव उपासना में लीन रहे। इसी कारण शनि की महादश उन्नीस वर्ष की होती है। परंतु पुत्र का मोह तो सबको होता है। सूर्य भगवान को भी मोह हुआ। उन्होंने भगवान भोलेनाथ से बहुत आग्रह किया कि हे भोलेनाथ, अब हमारे पुत्र शनि को आप जीवन दान दे दें। तब भोलेनाथ ने प्रसन्न होकर शनि को मुक्त कर उन्हें अपना शिष्य बनाकर और इस संसार का दंडाधिकारी नियुक्त किया। तो बोलो, हर हर महादेव, जय शनिदेव।